इंग्लिश में कहते हैं Turmeric और हिंदी में कहते हैं हल्दी। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप सबको दिखाऊँगी हल्दी का प्रोसेस कि हल्दी का पाउडर कैसे बनता है। तो ये हमारे घर का बहुत ही फ्रेश वाला हल्दी है। बहुत सारा हल्दी लगाए हुए थे घर पे और जब उसे निकाले तो मैच्योर होने के बाद बहुत सारा हो गया। आज मैं आप सबको सारा प्रोसेस जो है वो दिखाऊँगी। सबसे पहले इसे मिट्टी से निकाल कर अच्छे से धो लिया गया है पानी से और इसे एक ये देख सकते हैं, एक डिक्ची है, इसके अंदर में डाल कर इसे उबालेंगे। तो ये देखिए अभी कच्चा है तो ये जो बहुत हार्ड है, अभी जब इसे उबाला जाएगा तो उसके बाद देखिएगा इसका कलर भी हल्का बदल जाएगा। ये देखिए जैसे उबालने के लिए चढ़ाए हैं, उबाल इसमें आने के बाद इसकी जो गंदगी है ऊपर का, वो देखिए ऊपर जो बबल्स है उसमें दिख रहा है और जो हल्दी है वो रंग बदलना शुरू हो गया। रंग बदलने का सेंस है कि जो हल्दी है रॉ जब थी वो कच्चे में लाइट ऑरेंज कलर लग रही थी और ये अब डार्क ऑरेंज कलर हो जाएगी आफ्टर बॉइलिंग। देखिए अभी लगभग जो है ये हल्दी बॉईल हो चुकी है और बॉईल होने के बाद इसे निकाले, निकालने के बाद देखिए किस तरीके से ये टूट रही है बहुत आसानी से और अभी बहुत ज़्यादा गर्म है ये। इसे हम निकालेंगे पहले एक बर्तन में। ये देखिए यहाँ पे मैं निकाल रही हूँ, ये जालीदार वाला बर्तन है, इसमें निकालूंगी तो इसका जो एक्स्ट्रा वाटर है वो निकल जाएगा और निकलने के बाद इसे ठंडा करने के लिए रख देंगे। ठंडा होने के बाद इसे कट करेंगे। आज मैं आप सबको दिखाऊंगी कि दो तरीके से कट करना, जो कि सुखाने में बहुत ज़्यादा आसानी होती है। और ये देखिए आराम से टूट रही है और अंदर देखिए एकदम डार्क ऑरेंज कलर की हो गई है। देखिए इसका जो एक्स्ट्रा वाटर है वो लगभग निकल ही चुकी है और इसके बाद इसे अच्छी तरीके से हम फैला देंगे जो कि ये ठंडा हो जाए। अब देखिए इसका कलर जो है कितना डार्क हो गया है, बहुत खूबसूरत लग रहा था। इसे अब हम एक डाला हम लोग बोलते हैं यहाँ पे, ये बैम्बू का बना रहता है, इसमें हम पलट दिए हैं और इसे हल्का ठंडा होने के लिए रखेंगे। ठंडा होने के बाद तब हम इसे कट करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आप सबको इसे कट करके दिखाती हूँ। तो मैं जिस चीज़ से कट कर रही हूँ इसे हम फासुल बोलते हैं। तो देखिए ये जो हल्दी है उसे हम दो या तीन टुकड़ों में कट करके और उसे पतले पतले स्लाइसेस में कट कर रही हूँ। और ये देखिए हमारे जो गार्डन है, किचन गार्डन, वहाँ पे बाहर बहुत अच्छा सा सरसों का पौधा उगा हुआ था, उसमें बहुत बहुत प्यारे प्यारे से येलो फूल थे, तो मैं आप सबको भी दिखा दी। तो देखिए मैं सामने से दिखा रही हूँ कि इसे कट कैसे करते हैं। ये जितनी पतली पतली कट करेंगे उतना अच्छा है, क्योंकि इसे हम बाहर पिसवाने लेके नहीं जाएंगे, इसे हम मिक्सर ग्राइंडर में ही ग्राइंड करेंगे और इसका पाउडर बनाएंगे। तो फ्रेंड्स ये जिस जितना इसे पतला पतला कट करेंगे उतना अच्छा है, क्योंकि इसको सुखाने के बाद ये बहुत ही ज़्यादा छोटा हो जाएगा और ड्राई होने के बाद ये बहुत जल्दी पिस भी जाएगा। तो हम मिक्सर ग्राइंडर में पीसेंगे, इसीलिए इसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर रहे हैं।
तो मेरी मम्मी और मैं, हम दोनों मिलके ये काम कर रहे थे क्योंकि बहुत सारी हल्दियाँ थी। देखिए कितने पत्ते पत्ते स्लाइसेस में कट कर रही हूँ। इसके बाद एक और प्रोसेस होगा, वो भी मैं आप सबको दिखाऊँगी कि किस तरीके से उसे भी करेंगे। तो कौन सा ज़्यादा आपको अच्छा लगेगा आप सब मुझे ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स देखिए इसे हम पत्ते पतले कट कर दिए हैं, उसके बाद ये डाला है, इसमें हम अच्छी तरीके से फैलाकर इसे धूप में सुखा देंगे। और सुखाने के लिए देखिए इतने सारे हम इसे कट किए हैं। बहुत पतले पतले स्लाइसेस पे से कट करके इसे अच्छे तरीके से फैला करके धूप में सूखने के लिए रख देंगे। जितनी तेज धूप होगी उतनी जल्दी ये सूख जाएगी। तो ये बहुत ही प्यारा लग रहा था क्योंकि घर पे आप ये सब काम कीजिए तो सच में बहुत अच्छा लगता है, वो भी अपने गार्डन का अगर कुछ हो तो। और ये दूसरा है, ये कद्दूकस जिसमें करते हैं, इसमें हम लोग गाजर का हलवा वगैरह बनाते हैं तो उसमें घिसते हैं ना, उसी में हम क्या कर रहे हैं, इसे हल्दी जो है उसे अच्छी तरीके से घिस रहे हैं। फ्रेंड्स, मैं आप सबको बता दूँ कि जो हम फांसू से काटे थे उससे ज़्यादा आसान और उससे ज़्यादा इजी हमें इसमें लगा, क्योंकि ये तो आफ्टर बॉइलिंग सॉफ्ट हो गया था और सॉफ्ट होने के बाद ये तुरंत तुरंत ये जैसे घस रहे थे ना तो ये घिसा रहा था बहुत ही अच्छे से। इससे ज़्यादा मेहनत तो हमें, मुझे फील हुआ कि कद्दूकस करते हैं गाजर उसमें ज़्यादा मेहनत लगती है, बट इसमें बिल्कुल भी नहीं लगती है, बहुत तुरंत हो जाती है। ये देखिए एकदम महीन महीन यहाँ पे बारीक बारीक ये जो है कद्दूकस हो गए हैं। और इसी तरीके से बाकी जितने भी बचे हुए हैं उसे भी कट कर लूँगी, क्योंकि इसमें जो थोड़ा जो रूट वाले थी ना हल्दी, वो थोड़ा सख्त रहता है तो उसे काटने में भी थोड़ा सा तकलीफ लग रहा था, बट इसमें कद्दूकस करने में बहुत आसानी से हो रही थी। और इसका जो छिलका है उसको हमें निकालना नहीं है, वो छिलके के साथ ही हमें कट करना है, क्योंकि इसे हम तो जब ग्राइंड करेंगे तो सबका पाउडर बंद ही बन जाएगा। तो ये भी है कि इसका जो फ्लेवर है ना वो पैकेट में जो मिलती है मार्केट से तो बहुत अलग होती है, बहुत डिफरेंट होती है, और इसका टेस्ट भी वैसे ही बहुत अच्छा रहता है। तो देखिए कद्दूकस करके इतना सारा हो गया है। होने के बाद इसे हम अब जाएँगे धूप में बाहर सुखाने के लिए रख देंगे। इसे जितना धूप होगा उतना अच्छा है। वैसे ही मैं आपको बता नहीं सकती हूँ कि कितना दिन रखना है प्रॉपर, क्योंकि वो धूप के ऊपर डिपेंड करता है कितने दिन आपको धूप में रखना है। तो ये देखिए हमारे आसपास बहुत सारे फ्लावर्स वगैरह भी थे, सोचिए आप सबको भी दिखा देती हूँ।
तो फ्रेंड्स मैं दो जगह घिस कर रखी हूँ, हल्दी दिखाती हूँ। तो ये देख सकते हैं, ये कद्दूकस करके रखी थी और एक दूसरी वाली जो है वो उससे मैं हाथ से कट करके रखी हूँ, वो तो आप सब देखे ही हैं।
ये रही। तो फ्रेंड्स मैं आप सबको बता दूँ, हल्दी घिस घिस के मेरा हाथ भी देखिए पूरा येलो हो गया, नाखून भी। तो फ्रेंड्स आज ये हल्दी को घिसने का प्रोसेस आज कंप्लीट हो गया है। इसे कुछ दिन धूप में सुखाएँगे, ये जब सूख जाएगी तो उसे मिक्सर ग्राइंडर में हम लोग पीसेंगे।
ये भी हमारे घर पे के गार्डन में ही है, पीछे सहजन का पेड़ था। तो फ्रेंड्स देखिए ये जो है हल्दी वो कट करके जो रखे थे वो कुछ इस तरीके से भी दिख रही है। तो ये तीन से चार दिन हम धूप में सुखाए थे। फ्रेंड्स आप सबको जैसे कि पता ही होगा, बहुत लोगों को नहीं भी पता है कि हम रहते हैं अरुणाचल प्रदेश में। तो अरुणाचल प्रदेश में यहाँ पे धूप जो है बहुत कम मात्रा में तेज धूप आती है, तो इस वजह से हमें ये तीन से चार दिन लगा। ये अभी आधा ही सूखा है। आधा सूखने के बाद ये देखिए कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो फ्रेंड्स अगर हम नॉर्थ के साइड में चले जाए तो वहाँ पे बहुत अच्छी धूप होती है, तो वहाँ पे अगर हम रखेंगे तो वो आ, मेरे ख्याल से अभी तक तो दो तीन दिन में या तीन चार दिन में आराम से ये सूख गया रहता और इसे हम पाउडर भी बना लिए रहते हैं। फ्रेंड्स देखिए मैं सोची एक और बार आप सबको दिखा देती हूँ हमारे सरसों के प्यारे प्यारे येलो कलर के फ्लावर्स। तो ये फाइनली ये सूख के तैयार हो गया। आप, आप सब इसका थोड़ा आवाज़ सुन लीजिए। तो यही रही इसकी जो क्रंचीनेस, आप सुन सकते हैं कि हाथ में जैसे ही मैं मस्ती तो कितने अच्छी तरीके से ये टूटने लगा। तो फ्रेंड्स इसके बाद हम इसे पीस कर इसका पाउडर बना लेंगे। और ये देखिए जो मोटे मोटे कट करके रखे थे वो कुछ इस तरीके से दिख रहे हैं। तो फ्रेंड्स आप सबको ये वीडियो कैसी लगी आप सब मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके, और मुझे ऐसा लगता है कि आपको अच्छी लगी होगी। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और फ्रेंड्स ज़रूर लाइक कीजिएगा।